हाँ जी, आप ये वीडियो देख रहे हैं, इट मीन्स आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं NPS में मंथली बेसिस, यानी SIP लगाना चाहते हैं NPS में। तो आइए देखें कि किस तरह से हम ये कर सकते हैं। सबसे पहले आप ओपन करेंगे E N P S dot N S D L dot com. N P S पे क्लिक करेंगे, National Pension Scheme पे। अब क्लिक करेंगे get same day N A V, register on D remit. यहाँ हमें रजिस्टर करना है, कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे हम अपना PRAN नंबर और डेट ऑफ बर्थ डालकर OTP हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे भेज दिया गया है। OTP सबमिट करके हम यहाँ अपना PRAN जो है वो वेरीफाई कर देंगे। OTP डालिए और सबमिट कीजिए। अब यहाँ आपको क्या दिख रहा है, देखिए Virtual Account Registration. आपको यहाँ एक वर्चुअल अकाउंट रजिस्टर करना है। रजिस्टर होने के बाद आपके पास एक वर्चुअल अकाउंट आईडी आ जाएगी जिसे यूज़ करके आप मंथली पेमेंट कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमें क्या करना है, हमें चेक मार्क करना है टर्म्स एंड कंडीशंस पे और जनरेट वर्चुअल अकाउंट हम कर देंगे। अब हमारा वर्चुअल अकाउंट जनरेट होने का एक एक्नॉलेजमेंट नंबर आ गया है। जैसे ही वर्चुअल अकाउंट रजिस्टर होगा हमारे पास एसएमएस आ जाएगा। यहाँ मैं स्क्रीनशॉट ले रही हूँ फॉर फर्दर रेफरेंस। स्क्रीनशॉट लेके मैं रख लूँगी अपने पास, आप भी चाहें तो रख सकते हैं। ओके पे क्लिक कर देंगे। अब देखिए यहाँ पे हमें क्या शो हो रहा है, वर्चुअल अकाउंट कंफर्मेशन पेंडिंग। बस वर्चुअल अकाउंट बनने की देर है। जैसे ही वर्चुअल अकाउंट बनेगा हम अपने NPS में SIP कर पाएंगे, यानी मंथली इन्वेस्टमेंट कर पाएंगे। नॉट ओनली मंथली इन्वेस्टमेंट, जब भी जिस भी डेट पे आप इन्वेस्टमेंट करना चाहें उस दिन आप कर सकते हैं। आइए देखें क्या ईमेल आई है हमारे पास। मेल आई है हमारे पास कि आपका virtual account activation request accept कर लिया गया है एज ऑन नाइनटीन्थ अप्रैल, और कंफर्मेशन मेल हमारे पास बाद में सिस्टम एक्टिवेटेड आ जाएगी। आइए चेक करते हैं कि अब वहाँ पे सिस्टम में क्या शो हो रहा है। दोबारा से हम लॉगिन करेंगे NPS पे, गेट सेम डे NAV पे क्लिक करना है हमें, कंटिन्यू, सेम PRAN नंबर डाल के, डेट ऑफ बर्थ डाल के OTP मंगवा लेंगे, कैप्चा डालेंगे। PRAN वेरीफाई होने के बाद देखिए हमारी स्क्रीन पे क्या आ रहा है, वर्चुअल अकाउंट कंफर्मेशन पेंडिंग। तो एक दिन तक आपको ऐसे दिखाई देगा, नेक्स्ट डे आपके पास एसएमएस आ जाएगा। इस तरह से आपके पास एसएमएस आएगा। आप इस एसएमएस आने के बाद आप चेक करेंगे तो आपको फिर से पता चलेगा। वैसे ही लॉगिन करना है हमें गेट same same day NAV पर और कंटिन्यू करेंगे। PRAN number, date of birth और फिर OTP मंगवाएंगे। अब देखिए हमें क्या शो हो रहा है, वर्चुअल अकाउंट एक्टिव मीन्स हमारा वर्चुअल अकाउंट एक्टिव हो चुका है। अब आप ध्यान से नीचे लिखी दो लाइंस को आप पढ़ेंगे। Your virtual account will be registered और available after T plus one working day subject to trustee bank confirmation. अब ये टी प्लस वन तो हो चुका है। नेक्स्ट लाइन को ध्यान से पढ़ते हैं। Once your virtual account is confirm you can use your virtual account along with IFSC code, ये IFSC code दिया हुआ है, while adding payee through your bank account for NEFT and RTGS. Means जिस भी दिन आप ये वाली वर्चुअल अकाउंट आईडी और IFSC code use करके पेमेंट करेंगे तो आपको सेम डे की NAV मिलेगी NPS के अंदर। इसी तरह आप अपने बैंक को स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शंस भी दे सकते हैं कि हर महीने आपकी इस अकाउंट में पेमेंट इस पर्टिकुलर डेट पे क्रेडिट कर दी जाए, तो उस पर्टिकुलर डेट की NAV आपको मिल जाएगी। अगर आप मैनुअली करना चाहते हैं, क्वार्टरली करना चाहते हैं या कोई स्पेसिफिक डेट्स बैंक को स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन देना चाहते हैं स्पेशल इंटरवल के अकॉर्डिंग, तो वो भी आप कर सकते हैं। आई होप अब आप NPS में SIP कर सकते हैं। Best wishes and thank you.